हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पैठनी साड़ी का ब्लाउज़ डिज़ाइन आपके साथ शेयर करूँगी, बैक पार्ट का 36 साइज़ का। तो देखिए बॉर्डर है, इसी से हम डिज़ाइन बनाएंगे। और अस्तर के कपड़े को मैंने अपनी तरफ फोल्ड करके रखा है। जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लीजिएगा। मैंने यहाँ पर टोटल लेंथ रखी है साढ़े चौदह इंच। और ब्लाउज़ की जो लेंथ है और साइज़ है वो आप अपने अकॉर्डिंग मेज़रमेंट लीजिएगा। मैंने टोटल लेंथ साढ़े चौदह इंच रखी है और थर्टी सिक्स साइज़ के अकॉर्डिंग, डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर लिए हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल्स लिए हैं पौना छः इंच। मेज़रमेंट आप जो स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यही मेज़रमेंट मैं यहाँ पर ले रही हूँ। इस तरीके से चेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेंगे नौ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन का। हाफ इंच हम बाहर की तरफ करते हुए इस तरीके से तिरछी लाइन यहाँ पर ड्रॉ करते हैं डीप नेक में, और बाहर वाली लाइन से ही आर्म होल की गोलाई करते हैं इस तरीके से। कमर का मेज़रमेंट है, कमर तीस इंच है, उसका फोर्थ पार्ट होगा यहाँ पर साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए। तो मार्किंग हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गई है और अब हमने बैक पार्ट को कट कर देना है। इस तरीके से हम बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे और इसके बाद मैं आपको गले का डिज़ाइन बताऊंगी कि किस तरीके का नेक हम यहाँ पर बनाएंगे। तो नेक विड्थ आप अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा। यहाँ पर आप सवा दो अगर कम रखना चाहते हैं तो सवा दो इंच भी ले सकते हैं। और मैं इसमें डोरी लगाऊंगी तो मैंने गले की चौड़ाई रखी है ढाई इंच, ढाई इंच ली है। नेक की लेंथ ली है दस इंच, तो नेक की लेंथ भी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। नीचे से नेक की जो चौड़ाई है वो मैंने तीन इंच रखी है। इस तरीके से स्क्वायर बॉक्स बना लेना है। फिर देखिए हमें यहाँ पर इस तरीके से राउंड राउंड करके शेप देना है। तो तीन शेप हम यहाँ पर देंगे इस तरीके से। ये देखिए तीन शेप हमें यहाँ पर इस तरीके से बना लेने हैं राउंड में, और अब हमने इसे कट कर लेना है इस तरीके से। तो ये शेप को हम कट कर लेंगे इस तरीके से और इसका जो बीच वाला पार्ट है वो भी हम कट करके निकाल देंगे। ये देखिए बीच वाला पार्ट भी हमने कट करके निकाल दिया है और ये बैक पार्ट मैंने मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लिया है। इसका बॉर्डर वाला पार्ट हम कट करके अलग निकाल देंगे डिज़ाइन के लिए। ये देखिए इस तरीके से बीच वाला जो पार्ट है इसे हम एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर रखकर साइड से बढ़ा लेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर हमें साइड से इसे दबाव के लिए मार्जिन चाहिए होगा। साइड से वन इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिएगा इस तरीके से। अब हम इसे साइड में रख लेंगे और यही डिज़ाइन हम पेपर पेस्टिंग पर ड्रॉ करेंगे। तो मैंने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग लिया है। ब्लाउज़ की जितनी लंबाई है उससे आपको थोड़ा सा आधा इंच बढ़ा कर लेना है पेपर पेस्टिंग को, और पेपर पेस्टिंग आपको डबल फोल्ड करके लेना है। और यहाँ पर हम पेपर पेस्टिंग के ऊपर अपना मेन अस्तर वाला डिज़ाइन इस तरीके से रख लेंगे और पेन से आप एज it is यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिएगा इस तरीके से। डिज़ाइन को हमने यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है।
ये देखिए, साइड से हम यहाँ पर पौना दो इंच में ले लूँगी विड्थ में। अगर आपका साड़ी का बॉर्डर जो ब्लाउज़ है उसका बॉर्डर अगर पतला होता है तो आप अपने हिसाब से कम कर लीजिएगा यहाँ पर विड्थ को। मेरा बॉर्डर जो है वो ब्रॉड है तो मैं यहाँ पर विड्थ में पौना दो इंच ले रही हूँ। तो यहाँ पर भी हमें साइड में भी राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से हम राउंड राउंड शेप यहाँ पर भी ड्रॉ कर लेंगे। हल्के हल्के हाथों से आप पेन से इस तरीके से यहाँ पर ड्रॉ कर लें। ये मैंने यहाँ पर पैटर्न ड्रॉ कर लिया है और कटिंग से पहले हम यहाँ पर पिन लगा देंगे इस तरीके से। अब हमने इस पैटर्न को कट कर लेना है और आप चाहें तो प्रेस से बॉर्डर पर इसे आप प्रेस से चिपका सकते हैं और नहीं तो आप इसे सिलाई लगाकर भी अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, पैटर्न को हमने इस तरीके से कट कर लेना है साइड से भी। अगर आपके ब्लाउज़ की बॉर्डर जो है वो ज़्यादा ब्रॉड नहीं होती है तो आप इस पैटर्न को विड्थ में कम भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से हमने बॉर्डर को दोनों तरफ से रख लेना है और इसके ऊपर पैटर्न को रख कर यहाँ पर आप चाहें तो प्रेस से चिपका सकते हैं या फिर आप सिलाई भी लगा सकते हैं। इस तरीके से हम बॉर्डर को अच्छे से सेट कर लेंगे, उसके बाद पिन लगाकर अलग रख देंगे। अब हम अपने ब्लाउज़ का पैटर्न लेंगे और इस तरीके से हमने अस्तर के कपड़े को इसके साथ सिलाई लगाकर अटैच कर देना है। दोनों तरफ इसे पिन लगा लेंगे और यहाँ पर साइड से इसे सिलाई लगा लेंगे। हाथ से आप फिनिशिंग करते जाएं ताकि आपका जो ये पैटर्न है इसके अंदर कोई भी सल या क्रीज बिल्कुल भी ना आए। इस तरीके से आपको सिलाई लगा देनी है। इसके बाद साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को आपको कट करके निकाल देना है और दूसरा वाला पैटर्न भी आपको इसी तरीके से तैयार कर लेना है। ये देखिए, दोनों पैटर्न मैंने यहाँ पर रेडी कर दिए हैं और ये हमारा बॉर्डर है। तो अब हमने इस पर सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। साइड से भी हम इसे सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, और इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे। ये देखिए, दोनों तरफ से हमने बॉर्डर को फिनिशिंग कर दी है और दोनों ही बॉर्डर मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब इस बॉर्डर के पैटर्न को हमें यहाँ पर रखना है अपने ब्लाउज़ के ऊपर और स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए, हम पेपर पेस्टिंग के ऊपर सिलाई लगाते हुए एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम जैसा हमारा पैटर्न ड्रॉ किया था, हमने कटिंग किया था, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। शेप बिल्कुल वैसा ही आना चाहिए, सिलाई बिल्कुल फिनिशिंग से लगनी चाहिए। अब हमें इस तरीके से पूरे ही पैटर्न पर छोटे छोटे कट लगा देने हैं।
पूरे ही पैटर्न पर छोटे छोटे कट आपको अच्छे से लगा लेने हैं ताकि अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाए। फोल्ड यहाँ पर कट लगाने के बाद हमने देखिए इस तरीके से इसे पलट लेना है। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ देखिए हमारा पैटर्न यहाँ पर पलट गया है। तो देखिए इस तरीके से अब हम एक कॉर्नर की सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर। अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाकर हमें इसे कंप्लीट कर लेना है। साइड से भी हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। दूसरा वाला पैटर्न भी आपको इसी तरीके से तैयार कर लेना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर दोनों ही पैटर्न इसी तरीके से रेडी कर लिए हैं और ये मैंने तिरछी पट्टी कट की है, जैसे हम पाइपिंग पाइपिंग के लिए लेते हैं उसी तरीके से। और जो सिलाई हमने कॉर्नर की लगाई थी उसी के ऊपर आपको ये सिलाई लगानी है, उसी के पास से सिलाई लगानी है और ये यहाँ पर ही आपको पाइपिंग बना लेनी है। नीचे से आप हल्का सा कपड़े को खींच के लीजिएगा, ज़्यादा नहीं खींचना है आपको। और ऊपर से हमने पैटर्न को यहाँ पर उल्टा रखा है और नीचे से पाइपिंग को सीधा रखा है। देखिए यहाँ पर, और ये बहुत ही इजी तरीके से हमारी पाइपिंग यहाँ पर बन जाएगी। तो देखिए यहाँ पर अब हमें इसे फोल्ड कर लेना है पाइपिंग बनाने के लिए। यहाँ पर इस तरीके से कट लगा दें ताकि इजीली ये यहाँ पर फोल्ड हो जाए। और अब हमने कॉर्नर की सिलाई लगाते जाना है पाइपिंग को निकालते हुए। और इसी तरीके से पाइपिंग आपको दूसरे वाले पैटर्न पे भी रेडी कर लेना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर पाइपिंग लगाकर इसे कंप्लीट कर लिया है और दूसरा वाला भाग भी मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिया है। और ये मैंने ब्लाउज़ का ही कपड़ा लिया है, आप चाहें तो कॉन्ट्रास्ट में ले सकते हैं। और इसकी हमें प्लेट्स बना लेनी है। तो ये उतना ही चौड़ाई में आपको लेना है जितना हमारा बीच वाला पैटर्न है, उतनी ही विड्थ में आपको ये कपड़ा लेना है। और बिल्कुल एक जैसी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आप ये प्लेट्स बना लीजिएगा। इसके बाद इसे आपको साइड से भी सिलाई लगा देनी है। प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगाइएगा। फिर हम इस तरीके से भी प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए अब हमारा ये जो पैटर्न है इसके बराबर से रखकर आपको इसे सिलाई लगाकर पलट देना है। तो सिलाई आप इस तरफ से लगाइएगा तो बिल्कुल सीधी आएगी। और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद आप इसे पलट के अंदर कर लीजिएगा। अस्तर के कपड़े को साइड से सिलाई लगाकर इस पैटर्न को हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है आपको। और अब हम इस पैटर्न को, ये हमारा पैटर्न सेट हो गया है। और अब हमने इसे बराबर से करके इस भाग के बराबर करके मार्किंग कर लेनी है।
ये देखिए मार्किंग हमने कर ली है और इसके बाद आपको इस पैटर्न को इसके ऊपर रखकर पिन लगा लेनी है। इसे अटैच करने से पहले आप पहले पिन लगाकर यहाँ पर अच्छे से चेक कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसे सिलाई लगाकर कंप्लीट करें। कि इस तरीके से हमने पिन लगाकर इसे अटैच कर लिया है और अब हमने सिलाई लगाकर इसे पक्का कर देना है इस तरीके से। दोनों तरफ आप इसे सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लें। तो ये पैटर्न हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है और इसके साइड में लगा लेंगे अब हम लेस। तो मैंने ग्रीन कलर के कलर कॉम्बिनेशन में यहाँ पर लेस दी है। आपका जो भी कलर कॉम्बिनेशन होता है उसके अकॉर्डिंग आप लेस लीजिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा लुक आएगा यहाँ पर। तो ये जो शेप बना है यहाँ पर आपको प्लेट्स बनाते हुए ही इसे कंप्लीट करना है, लेस लगानी है इस तरीके से, क्योंकि शेप हमारा तभी बराबर दिखेगा तब हम इसमें प्लेट्स लेंगे। दोनों तरफ लेस लगाने के बाद हम यहाँ पर कमर पे जो आती है प्लेट्स वो डाल लेंगे इस तरीके से। उसके बाद हम नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा लेंगे। कमर पट्टी की चौड़ाई लेनी है आपको डेढ़ इंच। इस तरीके से आपको कमर पट्टी आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए लगा लेनी है। एक सिलाई हम पट्टी को इस तरफ करके लगा लेंगे और अब हम पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा ये डिज़ाइन बन करके कंप्लीट हो गया है। आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।